नमस्कार, India News Rajasthan देख रहे हैं आप, मैं गरिमा श्रीवास्तव आपके साथ। लंपी से हुई मौत के मामले ने सियासत गरमा दी है। अशोक गहलोत ने पशुपालकों को मुआवजा देने के साथ साथ BJP पर जमकर हमला बोला है। राजस्थान में शुक्रवार से तीन दिवसीय Kisan Mahotsav शुरू हुआ। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने इस अवसर पर इकतालीस हजार नौ सौ तैंतीस पशुपालकों के खाते में करीब एक सौ छिहत्तर करोड़ रुपए की राशि ट्रांसफर की है। सरकार ने सभी गौपालक के खाते में चालीस हजार रुपए की राशि ट्रांसफर की है। इस मौके पर मुख्यमंत्री ने कहा कि BJP वाले गायों की सेवा का प्रचार करते हैं, लेकिन हम सेवा करके दिखाते हैं। उन्होंने कहा कि गौवंश की सबसे ज्यादा रक्षा हमने की है। इसके साथ ही राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया है जहां लंपी रोग से हुई दुधारू पशुओं की मौत पर राज्य सरकार ने पशुपालकों को मुआवजा दिया है। गहलोत ने कहा कि दुनिया के देशों में राइट टू सोशल सिक्योरिटी की बात हो रही है। इसी दिशा में हमने आज जिन पशुपालकों की गायों की मौत लंपी रोग की वजह से हुई, उन्हें राहत देने का फैसला लिया है और ये राहत मुझसे किसी किसान या फिर पशुपालक ने नहीं मांगी, लेकिन हमने ये बड़ा फैसला किया और राजस्थान देश का पहला ऐसा राज्य बना है जिसने लंपी रोग से पीड़ित गौपालकों को इस तरह की सहायता राशि दी है। मुख्यमंत्री गहलोत ने एक बटन दबाकर लंपी रोग से हुई दुधारू पशुओं की मौत की मुआवजा राशि पशुपालकों के बैंक खाते में ट्रांसफर की। इस तरह से प्रदेश के इकतालीस हजार नौ सौ तैंतीस पशुपालकों के बैंक खातों में एक सौ छिहत्तर करोड़ रुपए ट्रांसफर किए गए। लंपी रोग के कारण बावन हजार सात सौ साठ पशुपालकों के दुधारू पशुओं की अकाल मृत्यु हुई थी। सरकार ने अभी इकतालीस हजार नौ सौ तैंतीस पशुपालकों को मुआवजा दिया है। बाकी के पशुपालकों के बैंक अकाउंट के वेरिफिकेशन का काम चल रहा है। मुख्यमंत्री गहलोत ने कहा कि अगले एक सप्ताह में सभी पशुपालकों के खातों में मुआवजा राशि पहुंच जाएगी। आगे BJP की तरफ से अशोक गहलोत के हमले पर क्या प्रतिक्रिया सामने आएगी आपको बताएंगे। बने रहिए India News Rajasthan के साथ। धन्यवाद।